तक चलेगी आप सबी एस्पिरेंट्स जिन्होंने अभी तक अपना रेजिस्ट्रेशन नहीं कराया है वो MCC की ओफिशल वेबसाइट www.mcc.nic.in पर जाकर अपना रेजिस्ट्रेशन करा सकते हैं अब आईए चलिया आगे बढ़ते हैं दो दिन का रेजिस्ट्रेशन अल्रडी ओबर हो चुका है कुछ डाउट्स जो हमारे past experience के द्वारा भेजी गए उन डाउट्स को clear कर दिया गया है और एक common doubt जो सुबेसे शाम तक experience के तरफ से आ रहा है जो उन्हें अपने रेजिस्ट्रेशन को proceed करने में एक बाधा बन रही है जो doubt वो doubt है confirmation number जब भी आप MCC के पोर्टल पे जाते हो तो पहले आपको एक candidate registration page मिलता है उस page में आपको ये registration number का field मिलता है और ये registration number के field ने aspirants के मन में बहुत शक्का पैदा की है तो इस वीडियो में हम देखेंगे वो confirmation number आखिर है क्या चीज़ और आपको उसमें क्या भरना ह है आईए चलिए हम बात कर लेता है कि जब आप first page पे candidate registration के first page पे जाते हो तो टोटल उसमें क्या-क्या चीज़ें लिखी गई है और उनका क्या-क्या मतलब है क्या-क्या चीज़ें भरनी है सबसे पहले आपके पास ये लिखा हुआ आता है कि the candidate will get OTP one time password for completing the registration process on mobile number which candidate is furnishing in this form all future communication will be sent on the registered mobile number and email ID तो MCC नहीं ये एक message दिया है आप सभी experience को कि आप mobile number और email ID को mandatory है भरना उसको भरें उसको fill up करना बहुत जरूरी है और बहुत ध्यान से fill up करें क्यूंकि आगे की registration process के लिए आपके पास एक OTP भेजा जाएगा उस OTP से ही आपका confirmation होगा उस OTP one time password जो है वो आपसे मांगा जाएगा वो one time password आपको वहाँ पे देनी होगी इसके बार उन्होंने बोला है कि आगे की जितनी भी notification होँगी वो सारी आपकी जो mobile number है उस पे और email ID पर भेज दी जाएगी तो इसलिए आपको अपना mobile number और email ID बह होथ ही carefully और correctly भरनी है जिससे की और ये भी चीज़ ध्यान रखें कि जो mobile number आप यूज कर रहे हैं उसी वही mobile number आपको डालनी है जिससे की MCC द्वारा जितनी जल्दी जो भी notification भेजी जाती है आप लोगों के लिए वो आप तक जल से जल पहुंच सके और आप आगे प्रसीड कर सके आईए चलिए देखते हैं इस page में आगे और कौन-कौन सी fields दी गई है सबसे पहले आपको मिलती है stream field जिसमें आपको select करना है कि आप medical के के शाम तक परेशान किया हुआ है experience को तो यह confirmation number आप आपकी जो application sequence number है उसी को कहते है confirmation number आपकी यह application sequence number यह आपको आपकी admit card में मिलेगी उसी application sequence number को आप confirmation number field में fill up कर दे और proceed कर जाए उसके बाद की field है candidate name आपको अपना नाम डालना है mother's name आपको अपनी mom का नाम डालना है date of birth इसमें आपको अपनी date of birth डालनी है mobile number और email ID mobile number और email ID दोनों ही mandatory field है आप देख सकते हैं वहाँ पर star mark लगा हुआ है star mark मतलब mandatory है तो इस दोनों field को बहुत ही आराम से बहुत ही carefully और correctly भरें जिससे की आपके पास MCC द्वारा भेजा गया notification आ सके इसके बाद के field है security pin में उसके just नीचे capture दिया गया है alpha numeric order में उसको as it is capitals को capitals में और small को small letter में आपको as it is इस field में भर देना है और proceed कर दाना है तो यह थी आज की जो comment doubt confirmation number उसके उपर उसको short out करने के लिए video I hope कि आप सभी को जिसको भी confirmation number को लेकर के problem हो रही है और registration को proceed करने में दिक्कत हो रही है उनका यह doubt clear हो किया होगा और आप सभी aspirants से यह मेरी अनुरोध है कि please आप इस video को share कर दे क्यूंकि अगर आपने अपना doubt clear कर लिया है तो यह आप अगर share कर दे तो ऐसे बहुत सारे experience होंगे जिनके मन में अभी भी यह doubt होगी और इस video के थिरूरू उनका यह doubt clear हो सकता है वह अपना registration करा सकते है तो please आप इसे share कर दे और इस video में फिलाल इतना ही और एक चीज़ मैं आप से share कर देना चाहता हूं कि करनाटका का registration open हो चुका है जैसा मैंन code करनाटका के official website www.ka.kr.nice.in पर जाका registration कराना होगा चुकि करनाटका state एक open category state है तो इससे कोई मतलब नहीं है कि आप किस state से बिलॉंग करते हो आप किस इंडिया भारत के इंडिया के कौन से कोने से बिलॉंग करते हो अगर आपने qualify कर लिया है mbbs कर अगर आपने qualify कर लिया ह नीट पीजी 2019 का exam तो आप eligible हो करनाटका की counselling attend करने के लिए उस counselling को attend करने के लिए registration कराने के लिए आप eligible हो करनाटका से जुड़ी open category के अलावा बांकी जो भी eligibility criteria है वो मैं आप से next video में discuss करूंगा इस video में फिलाल इतना ही रहने रहते हैं thank you for watching my video बांकी की updates के लिए और doubts को clear करने के लिए चैनल को subscribe कर ले और notification bell ज़रूर प्रेस कर ले जिससे की जो भी updates की वीडियो जो भी updates मैं लेकर आऊंगा वो आप तक जल से जल पहुंच सकेगी thank you so much